नमस्कार, Real life रेसिपी में आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे बेसन की सब्जी। आज हम इस सब्जी को बिल्कुल नए तरीके से बनाएँगे। इसे हम बिना सेके, बिना स्टीम किए हुए बनाएँगे। अगर घर में कोई सब्जी नहीं है, कुछ समझ नहीं आ रहा है या फिर कोई मेहमान आ गए हो और घर में कोई सब्जी नहीं है तो आप इसे झटपट से बना करके खा सकते हैं और मेहमानों को खिला सकते हैं। इसे खाने के बाद आपको लगेगा ही नहीं कि ये बेसन का बना हुआ है। इतना टेस्टी ये सब्जी आपका बनकर तैयार होगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं बिल्कुल नए तरीके का बेसन का सब्जी। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें मोटिवेट करें। तो चलिए बनाते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने वन थर्ड कप बेसन लिया है। इसे मैंने पहले ही छान लिया है। दो बड़े साइज़ के प्याज को मैंने एकदम बारीक काट लिया है। तीन टमाटर का पेस्ट बना करके लिया है। आधा कप मैंने दही को फेंट करके ले लिया है। एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, दो से तीन हरी मिर्च और थोड़ा सा हरा धनिया बारीक काट के लिया है। सबसे पहले हम बेसन का घोल तैयार करेंगे। उसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर। अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। थोड़ा सा धनिया मैं इसे गार्निश करने के लिए बचा रही हूँ। अब हम इसमें पानी डाल करके इसका घोल तैयार करेंगे। इसे हम अच्छे से घोलेंगे, लम्स फ्री हम इसे घोलेंगे। इसका हमें ना ही ज़्यादा पतला घोल बनाना है और ना ही इसे हमें ज़्यादा मोटा रखना है। बस इसे पानी डालकर हम अच्छे से घोल लेंगे। तो चलिए एक घोल तैयार हो गया है। अब कढ़ाई को गर्म कर लेते हैं। कढ़ाई गर्म होते ही इसमें लेंगे दो बड़ा चम्मच तेल। तेल को गर्म होने देंगे। तेल जब गर्म हो जाए तो लेंगे इसमें एक छोटा चम्मच साबुत जीरा। जीरा जब अच्छी तरह चटक जाए तब हम उसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज। अब हम प्याज को मीडियम फ्लेम पे हल्का सुनहरा होने तक फ्राई कर लेंगे। इसे हमें गोल्डन ब्राउन नहीं फ्राई करना है। आज मैं इस सब्जी को बहुत ही कम मसाले से बना करके तैयार करूँगी। इसमें मैंने कोई एक्स्ट्रा मसाला का इस्तेमाल नहीं किया है। जो हमारे घर में रोज़ के यूज में जो मसाले आते हैं वही हम डालेंगे। एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच हम इसमें गरम मसाला डालेंगे और एक छोटा चम्मच हम इसमें काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। ये बिल्कुल ऑप्शनल है। अब हम इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट और हरी मिर्च। अब हम मसालों को मीडियम फ्लेम पे तेल छोड़ने तक फ्राई करेंगे। मसाले को अब जब भी फ्राई करें मीडियम फ्लेम पे फ्राई करें, इससे सब्जी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब हम इसमें डालेंगे एक चौथाई छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर। इसे भी हम मसालों के साथ अच्छी तरह से भूनेंगे। अब हम इसे मीडियम फ्लेम पे लगभग एक मिनट तक फ्राई करेंगे। इसे फ्राई करते हुए एक मिनट हो गए हैं। अब हम इसमें डालेंगे टमाटर का पेस्ट। इसे भी हम मसालों के साथ अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और दो से तीन मिनट तक हम इसे फ्राई करेंगे। इसे फ्राई करते हुए लगभग दो मिनट हो गए हैं। मसाला जो है वो तेल छोड़ने लगा है। तो अब हम इसमें डालेंगे दही।
दही डालते समय हमें इसे बराबर चलाते रहना है, नहीं तो दही जो है वो फट जाएगा और फिर सब्ज़ी जो है वो देखने में अच्छा नहीं लगेगा, इसलिए दही डालते समय इसका ध्यान रखें। अभी हम इसे एक मिनट और फ्राई करेंगे। अब हम इसमें डालेंगे नमक। नमक यहाँ पर मैं आधा छोटा चम्मच डाल रही हूँ, क्योंकि पहले भी हमने बेसन में नमक डाला हुआ है तो इसका ध्यान रखें। तो इसमें आप अपने स्वाद के अनुसार नमक डालें। मसालों को फ्राई करते हुए तीन मिनट हो गए हैं। अब हम इसमें बेसन को ऐड करेंगे। बेसन को हम घोल करके इसमें डालेंगे। दही डालते समय जो हमने किया था वो अभी भी हमें करना है, इसे भी हमें बराबर चलाते हुए पका लेना है। अब हम इसमें आधा कप पानी डालेंगे। अब हम इसमें अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। मीडियम फ्लेम पे हम इसे तब तक भुनेंगे जब तक कि सब्ज़ी से तेल अलग ना हो जाए। शुरू शुरू में ये देखने में थोड़ा चिपचिपा सा लगेगा, लेकिन जब इसे आप मीडियम फ्लेम पे बराबर चलाते हुए भुनेंगे और ये तेल छोड़ने लगेगा तो फिर सब्ज़ी जो है वो देखने में भी अच्छा लगेगा और टेस्ट में भी अच्छा होगा। इसका कलर चेंज होने लगा है, ये थोड़ा सूख गया है। अभी हम इसे बराबर चलाते हुए इसी तरीके से भून लेंगे। हम सब्ज़ी को तब तक भुनेंगे जब तक ये पैन ना छोड़ने लगे और तेल ना अलग हो जाए। इस सब्ज़ी को बनाने में आपको सात से आठ मिनट का समय लग सकता है। आप देख सकते हैं सब्ज़ी धीरे धीरे तेल छोड़ने लगा है, ये कढ़ाई भी छोड़ने लगा है। तो सब्ज़ी बनकर के तैयार हो गया है। अब हम गैस के फ्लेम को बंद करेंगे और इसे सर्व कर लेंगे। तो लीजिए बनकर के तैयार हो गया टेस्टी बेसन की सब्ज़ी। तो देखा ना आपने ये कितनी आसानी से बनकर के तैयार हो गया। इस सब्ज़ी को बनाने के लिए ना ही मैंने इसका चीला तैयार किया और ना ही मैंने इसे स्टीम किया है। ये बहुत ही आसानी से बनकर तैयार हो गया। खाने के बाद आपको ये पता ही नहीं चलेगा कि ये बेसन का बना हुआ है। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें और हमें कमेंट्स करके बताएँ कि आपको ये बेसन का सब्ज़ी कैसा लगा। घर में कोई सब्ज़ी नहीं है और अचानक से कोई मेहमान आ गए तो आप इस सब्ज़ी को अपने मेहमानों को बनाकर खिला सकते हैं। तो वीडियो थोड़ा भी हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, कमेंट्स करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। मिलते हैं अगले वीडियो में।